नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे प्राचीन ग्रंथों में सुबह का समय बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। सुबह के समय वातावरण में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और जो भी मनुष्य सुबह के समय जल्दी जागते हैं, उन पर इस सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव अवश्य पड़ता है और ऐसे मनुष्य जीवन में उन्नति करते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने भगवत गीता में ब्रह्म मुहूर्त को सर्वोत्तम समय कहा है। जो भी मनुष्य ब्रह्म मुहूर्त के समय जागता है, वह कभी अधोगति नहीं कर सकता, अर्थात वह व्यक्ति जीवन में कभी असफल नहीं हो सकता। इसलिए मनुष्य को अपने पूर्वजों की इन बातों को ध्यान में रखकर सुबह जल्दी जागना चाहिए। दोस्तों, हम सभी अपने जीवन में चाहते हैं कि हमें कभी धन की कमी ना हो, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद सदैव ही हम पर बना रहे। हर व्यक्ति की कामना होती है कि उसका परिवार हर तरह से खुश रहे, संपन्न रहे, कभी कोई बीमार ना पड़े और सभी को उनके कार्यों में सफलता मिलती रहे। इसके लिए हमारे शास्त्रों में कुछ ऐसे महत्वपूर्ण उपाय बताए गए हैं जो हमें सुबह के समय अवश्य करने चाहिए। सुबह के समय कुछ चीजों का दर्शन करना अत्यंत शुभ माना गया है। वही कुछ ऐसी भी चीजें हैं जिन्हें सुबह के समय देखना बहुत ही अशुभ माना जाता है। यदि सुबह जागने के तुरंत बाद आप इन चीजों का दर्शन करते हैं तो आपके जीवन में दुर्भाग्य आ सकता है। आपके बनते हुए काम भी बिगड़ने लग जाएंगे। इसलिए आप भी सुबह उठने के बाद इन चीजों का दर्शन कभी ना करें। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सुबह उठने के बाद मनुष्य को क्या करना चाहिए और क्या नहीं। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप ऐसी आध्यात्मिक जानकारी वाले वीडियो देख सके। साथ ही वीडियो को लाइक जरूर करें। सबसे पहली बात आपको बता दें कि सुबह मनुष्य को केवल शुभ कार्य को ही शुरुआत करनी चाहिए, किसी भी प्रकार का अशुभ या अनुचित कार्य ना करें। सुबह उठने के बाद जब आप अपना मुख्य द्वार खोलते हैं तो उसके समक्ष एक तांबे के लोटे में जल भरकर अवश्य रखें, क्योंकि तांबे के पात्र में भरा हुआ जल सकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करता है। यदि आप नित्य अपने घर के सामने तांबे के लोटे में जल रखेंगे तो आपके घर में सदैव सकारात्मकता बनी रहेगी। क्लेश, दुर्भाग्य, दरिद्रता इनका नाश हो जाएगा और आपका घर सुख समृद्धि से भर जाएगा। दूसरी बात आपको बता दें कि हम सभी जानते हैं कि माँ लक्ष्मी को स्वच्छता अत्यंत प्रिय है, इसलिए सुबह घर की महिलाओं को सर्वप्रथम शयन कक्ष को स्वच्छ करना चाहिए, उसके बाद आंगन को स्वच्छ करना चाहिए और उसके बाद रसोई घर को स्वच्छ करना चाहिए। इस प्रकार से जो महिलाएं नित्य साफ सफाई करती है उन पर माँ लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहती है। साफ सफाई करने के पश्चात घर के सामने रंगोली बनाकर उसमें स्वास्तिक अवश्य बनाएं। स्वास्तिक माँ लक्ष्मी को अत्यंत प्रिय है। जिस घर के मुख्य द्वार के सामने स्वास्तिक का चिन्ह होता है, माँ लक्ष्मी ऐसे घर में अवश्य ही प्रवेश करती है। तीसरी बात आपको बता दें कि सुबह आंख खुलने के तुरंत बाद आप अपने हथेली के दर्शन अवश्य करें और इस मंत्र का जाप करें। कराग्रे वस्ते लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, कर मूले तु गोविंद, प्रभाते कर दर्शनम। इस मंत्र का जाप नित्य करने से आपको इसका परिणाम अवश्य प्राप्त होगा, क्योंकि इस मंत्र में हम ये कहते हैं कि हमारे हाथों में माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती और भगवान श्री कृष्ण का वास है, और जिन हाथों में इन तीनों का वास होता है, ऐसे व्यक्ति को सफलता प्राप्त करने से कोई नहीं रोक पाएगा। इसलिए नित्य उठने के बाद अपने हथेली के दर्शन करके इस मंत्र का जाप अवश्य करें। चौथी बात आपको बता दें कि घर के बड़े बुजुर्ग घर के सबसे महत्वपूर्ण अंग होते हैं। घर के बड़े बुजुर्गों के कारण ही घर के सदस्यों पर अच्छे संस्कार पड़ते हैं, इसलिए उनका आदर सत्कार करना अत्यंत आवश्यक है। नित्य अपने बड़े बुजुर्गों को प्रणाम अवश्य करें अथवा उनके चरण स्पर्श करके उनका आशीर्वाद अवश्य ले। महिलाओं को स्नान करने के पश्चात अपने सास ससुर को प्रणाम करके उनका आशीर्वाद लेकर ही घर के कार्यों में लग जाना चाहिए, तभी ऐसे घर में सुख शांति बनी रहती है। पांचवी बात, सबसे महत्वपूर्ण बात शास्त्रों में बताई गई है कि रसोई घर में बनने वाली सबसे पहली रोटी गौ माता की होती है। इसलिए महिलाएं जब भी रसोई घर में अन्न बनाएं तो अन्न बनाने के पश्चात किसी को भी भोजन परोसने से पूर्व एक रोटी गौ माता के लिए अवश्य निकाल कर रखे, और यदि द्वार पर गौ माता आती है तो आप अत्यंत भाग्यशाली है। ये रोटी गौ माता को खिलाकर उनका आशीर्वाद अवश्य प्राप्त करें। आपके जीवन में सुख समृद्धि बनी रहेगी। तो आइए आप जानते हैं सुबह उठने के बाद कौन सी चीजों का दर्शन नहीं करना चाहिए। सबसे पहली बात, अपने घर का मुख्य द्वार खोलने के तुरंत बाद कभी भी गंदगी का दर्शन ना करें। आपके घर के सामने यदि गंदगी है तो उसे तुरंत साफ करें, क्योंकि सुबह उठते ही गंदगी का दर्शन करने से मनुष्य के जीवन में दुर्भाग्य बना रहता है और इसके साथ ही ये वास्तु दोष का भी कारण बनता है। इसलिए घर के मुख्य द्वार के सामने कभी भी कूड़ा कचरा करकट भूल से भी ना रखें। दूसरी बात, सुबह उठने के तुरंत बाद यदि आपके घर के अंदर हिंस्र पशुओं की तस्वीरें हैं या कोई अश्लील चित्र है तो उसका दर्शन कतई ना करें। सुबह उठने के बाद आईना देखना भी अशुभ माना गया है। ऐसा करने से व्यक्ति के जीवन में दुर्भाग्य बना रहता है। इसलिए यदि आपके बेडरूम में कोई आईना है तो उसे तुरंत वहां से हटा दें। सुबह उठने के बाद आईना देखना वास्तुशास्त्र की दृष्टि से भी अशुभ माना जाता है, इसलिए सुबह सुबह आईना ना देखें। तीसरी बात, सुबह उठने के तुरंत बाद चाकू कैंची जैसी धारदार वस्तुओं को देखना भी अशुभ माना गया है। ये चीजें नकारात्मक ऊर्जा का संचार करती है। इसके साथ ही नुकीली चीजों का दर्शन करने से व्यक्ति का स्वभाव भी क्रोधी बनने लगता है। घर परिवार में सदैव क्लेश का वातावरण बना रहता है, इसलिए सुबह सुबह नुकीली चीजों का दर्शन भूल से भी ना करें। चौथी बात, सुबह उठने के तुरंत बाद गाली गलोच या अपशब्द कहने नहीं चाहिए। इसके साथ ही यदि कहीं पर वाद विवाद हो रहा हो तो उसमें शामिल नहीं होना चाहिए। खासकर महिलाओं को सुबह उठने के बाद जोर जोर से चिल्लाना नहीं चाहिए या किसी को जोर जोर से आवाज देकर बुलाना नहीं चाहिए, इसे अशुभ माना जाता है।
इससे घर में दरिद्रता बनी रहती है। तो दोस्तों, ये थी वो चीजें जिन्हें सुबह उठने के तुरंत बाद भूल से भी देखना नहीं चाहिए, नहीं तो मनुष्य के जीवन में अशुभ घटनाएं घटित होती है। उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट में जय श्री कृष्ण, जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।